नमस्कार, एक बार फिर से आपका स्वागत है Cricket Kesari में। मैं हूं अभिनव। भारतीय टीम के पूर्व बल्लेबाज Robin Uthappa ने कल अपने बल्ले से एक ताबड़तोड़ पारी खेली, जिसमें उन्होंने 23 गेंदों पर तिरपन रन बनाए, जिसमें उन्होंने पांच चौके और चार छक्के लगाए। इस पारी की वजह से उनकी टीम को जीत भी मिली। आपको बता दें कि Zimbabwe Afro T ten league के सत्रहवें मुकाबले में harare hurricanes और durban Qalandars का मुकाबला खेला गया, जिसमें रॉबिन और चकावा की ज़बरदस्त ओपनिंग पारी से टीम को जीत मिल गई। तो आइए वीडियो के जरिए आपको बताते हैं कि आखिर क्या रहा मुकाबले का पूरा हाल। दरअसल टी टेन टूर्नामेंट के सत्रहवें मुकाबले में harare hurricanes ने durban Qalandars के खिलाफ टॉस जीता और पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। वहीं हरारे की तरफ से खेल रहे रॉबिन ने आते ही चौके छक्के की बरसात कर दी। वहीं उनका साथ रेगिस चकावा ने जबरदस्त तरीके से दिया। दोनों के बीच पहले विकेट की साझेदारी बिरानवे रन की हुई। उथप्पा ने जहां तेईस गेंदों पर तिरपन रन की पारी खेली, तो वहीं चकावा ने भी तेईस गेंदों पर तैंतालीस रन की अच्छी पारी खेली, जिसमें उन्होंने चार चौके और तीन छक्के लगाए। इसके बाद बचा खुचा काम तीन नंबर पर बल्लेबाजी करने आए डोनावोन फेरेरा ने कर दिया, जो कि बारह गेंदों पर चौबीस रन की ताबड़तोड़ पारी खेली। वहीं मोहम्मद नबी तीन गेंदों पर दो रन की पारी खेल रहे थे। कुल मिलाकर हरिकेन्स ने दस ओवर में अपने दो विकेट खोकर एक सौ चौंतीस रन बनाए। इसके बाद durban Qalandars ने लक्ष्य को हासिल करने की पूरी कोशिश की, मगर चौबीस रन पीछे रह गए। डरबन के ओपनर बल्लेबाज आंद्रे फ्लेचर ने पच्चीस गेंदों पर पचास रन की नाबाद पारी खेली, जिसमें उन्होंने दो चौके और चार छक्के लगाए, मगर मुकाबले को अंत तक रहते जीत नहीं दिला पाए। इसके अलावा तीन नंबर पर बल्लेबाजी करने आए हजमतुल्लाह जज़ई ने अट्ठाईस गेंदों पर उनचास रन बनाए, मगर लक्ष्य तक पहुंचने में वो भी खिलाड़ी असफल रहा। पूरे दस ओवर के बाद टीम चौबीस रन पीछे अपने दो विकेट खोकर एक सौ दस रन ही बना पाई। harare hurricanes के कप्तान इंग्लैंड के पूर्व दिग्गज खिलाड़ी इयन मॉर्गन थे, जो कि बल्लेबाजी करने इस मुकाबले में नहीं आए। वहीं भारत की तरफ से इरफान पठान और श्रीसंत भी इस टूर्नामेंट के हिस्सा हैं। Robin Uthappa को उनकी बेहतरीन पारी के लिए प्लेयर ऑफ the match भी चुना गया। बीस जुलाई से खेले जा रहे इस टूर्नामेंट में पाँच टीमों को शामिल किया गया है, जिसका फाइनल मुकाबला उनतीस जुलाई को होगा। Robin Uthappa की टीम harare hurricanes अभी सात मैचों में चार मैच जीतकर और तीन मैच हारकर आठ अंकों के साथ तीसरे स्थान पर है। वहीं durban Qalandars इतने ही अंकों के साथ दूसरे स्थान पर है, क्योंकि वो नेट रन रेट में आगे है। वहीं durban Qalandars का आज मुकाबला बुलावायो ब्रेव्स से है, तो आज देखने वाली बात होगी कि अब टीम जीत हासिल कर अंक तालिका में शीर्ष पर पहुंच पाती है या फिर नहीं। फिलहाल क्रिकेट से जुड़ी ऐसी और भी अपडेट को जानने के लिए देखते रहिए Cricket Kesari. धन्यवाद।